Hello everyone, good morning, नमस्कार। 22 जुलाई 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे पेगासस स्पाईवेयर के बारे में, जो कंटिन्यूज में है और जिसने बहुत सारे जर्नलिस्ट, पॉलिटिशियन और बहुत सारे लोगों के अकाउंट्स पर अटैक किया और वहाँ से एक तरीके से डेटा कलेक्ट किया गया। इसी कड़ी में एक और इन्फॉर्मेशन आई कि दुनिया भर के 10 पीएम, WHO के चीफ स्टाफर और Telegram के फाउंडर, अब उन पर अटैक किया गया इस स्पाईवेयर के द्वारा। पेगासस स्पाईवेयर बेसिकली है क्या, इसके बारे में कल हमने एक डिटेल वीडियो में भी डिस्कस किया था, फिर भी एक शॉर्ट वीडियो आपको ब्रीफ में बता दूं। पेगासस स्पाईवेयर बेसिकली इसराइल की कंपनी है एनएसओ ग्रुप, उसके द्वारा बिल्ड किया गया था या उसके द्वारा लाइसेंस है, और ये एक तरीके से जीरो क्लिक पर काम करता है। Zero click in the sense कि आपके पास ज़रूरी नहीं है कि आप कोई लिंक आएगा, कोई मेल आएगा, कोई मैसेज आएगा, उस पर क्लिक करने के बाद ही आप एक तरीके से इसमें एंटर करेगा। ये आपके डिवाइसेस के अंदर, स्मार्टफोन के अंदर या आपके सिस्टम के अंदर, कंप्यूटर सिस्टम के अंदर, लैपटॉप के अंदर एंटर कर सकता है और आपके डेटा को जो है आपकी बिना परमिशन के चोरी कर सकता है। स्पाईवेयर का मतलब होता है बिना परमिशन के आपके डेटा को कलेक्ट करना। इसमें आपके कॉन्टैक्ट नंबर हो सकते हैं, डायलिंग हिस्ट्री हो सकती है या कैलेंडर हो सकता है या मेल हो सकते हैं। बहुत सारी जो आपकी इंटरनल एक तरीके से इंफॉर्मेशन है वो एक तरीके से इस पर अटैक करता है और जो अटैकर है उसके पास ये भेजता है। यहाँ पर बात की जा रही है कि 10 प्राइम मिनिस्टर, WHO के चीफ स्टाफ पर और Telegram के फाउंडर, इन पर अटैक किया गया। यहाँ पर इनके नाम मेंशन किए गए हैं कि इसमें आप देखेंगे President of France Emmanuel Macron, Prime Minister of Pakistan Imran Khan, President of South Africa Cyril Ramaphosa, President of Iraq Barham Salih, Prime Minister of Egypt Mustafa Madbouly, Prime Minister of Morocco Saad Eddine El Othmani और King of Morocco Mohammed six करके। और इसके अलावा Telegram ग्रुप के जो फाउंडर है पावेल ड्रो, इनके एक तरीके से अकाउंट पर अटैक किया गया। ये रिपोर्ट पब्लिश करेगी the wire के द्वारा। उन्होंने मेंशन किया कि phone number of several sitting heads of government, 7 former prime minister, इनके एक तरीके से डेटाबेस को लीक किया गया और टारगेट किया गया पेगासस स्पाईवेयर के बारे में। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे इनमें एनएसओ ग्रुप जो कंटिन्यू इस तरह के टारगेट कर रहे हैं, इनके अलावा जो फॉर्मर आप देखेंगे हेड ऑफ the state रहे हैं उनके अकाउंट्स को भी हेड हैक एक तरीके से अटैक किया गया, जिसमें कई सारे व्यक्तियों के नाम हैं, जिनमें यमन है, Lebanon, Uganda, France, Kazakhstan, Algeria, Belgium, इनके former head of the state पर भी, उनके अकाउंट्स पर भी इस स्पाईवेयर के द्वारा अटैक किया गया। इसी तरीके से आप देखेंगे ये एलिगेशन लगता है कि इमरान खान जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, उनके अकाउंट पर या उन पर जो एक तरीके से अटैक किया गया इस स्पाईवेयर के द्वारा, वो इंडियन टारगेट्स थे या इंडियन ग्रुप, एक तरीके से ये ग्रुप जो था डोमिनेट था इंडियन टारगेट्स के द्वारा, राइट। हालांकि पाकिस्तान गवर्नमेंट ये बोल रही कि इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, भारत सरकार ये बोल रही कि हम इस तरह के एक तरीके से एलिगेशन का कोई कंक्रीट या एक तरीके से ट्रूथ एसोसिएटेड इससे नहीं है। इनके अलावा डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जो है टेड्रोस, उनके स्टाफ के एक तरीके से उन पर भी अटैक किया गया। इस तरह के स्पाईवेयर जो है आपको कई बार देखने को मिलते हैं और पिगासस के बारे में एक हिस्ट्री है, इसका पूरी डिटेल से डिस्कस हमने किया है प्रॉपर वे में, वो आप ज़रूर पढ़ना। तो Pegasus spyware cyber security context में बहुत इंपॉर्टेंट है। जनरल स्टडी पेपर थ्री में आपसे सवाल आपका आपसे सवाल इसके बारे में पूछे जा सकते हैं। इनके अलावा इस पेज पे दो और छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जिसके बारे में हमें पढ़ना ज़रूरी है। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे, गवर्नमेंट ने क्लेम किया था अभी राज्यसभा के अंदर कि ऑक्सीजन की वजह से, ऑक्सीजन की कमी की वजह से कोई डेथ नहीं हुई थी आ, हमारे देश में। अब बात करते हैं कि ये इशू क्या है बेसिकली और इस इस बारे में क्या कितना सही कितना गलत है, इसको लेकर एक एडिटोरियल भी है, वहाँ पर भी डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्लेम किया था कि ऑक्सीजन स्केर्सिटी या ऑक्सीजन की कमी की वजह से भारत में किसी भी व्यक्ति की डेथ नहीं हुई है। तो अब इस चीज़ को लेकर जो एपिडेमियोलॉजिस्ट है या जो, जो एक तरीके से इस आपदा को ऑब्जर्व करते हैं, एनालिसिस करते हैं, जो डॉक्टर्स हैं, वो क्या बोल रहे हैं कि पहली बात, कभी भी सर्टिफिकेशन होता है, जो डेथ सर्टिफिकेशन होता है, उसमें ऑक्सीजन स्केर्सिटी वर्ड यूज़ नहीं किया जाता है, ऑक्सीजन की शॉर्टेज वर्ड यूज़ नहीं किया जाता। लेकिन आप इस तरह की जब स्टेटमेंट देते हैं, वो भी पार्लियामेंट के अंदर, आप टेक्निकली सही हो सकते हैं, टेक्निकली इन द सेंस कि डेफिनेटली किसी भी डेथ सर्टिफिकेट में ये मेंशन नहीं होगा कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से डेथ हुई है, आपको रीजन बताया जाता है किस वजह से डेथ हुई है, राइट। लेकिन ये जो स्टेटमेंट पार्लियामेंट के पोर्टल पर दी जाती है, तो इस तरह के स्टेटमेंट का पब्लिक के सेंटिमेंट पर एक ख़राब असर पड़ता है। और इसी चीज़ को लेकर पार्लियामेंट में डिबेट भी हुआ है कि एक प्रिविलेज मोशन या जहाँ पर जिन्होंने स्टेटमेंट दी उनके अगेंस्ट लाया जाएगा और विशेषाधिकारों का एक तरीके से ये वॉयलेशन किया गया, उनके बारे में हम डिटेल से एडिटोरियल पार्ट में पढ़ेंगे। और बहुत सारे जो मेडिकल एसोसिएशन बॉडीज़ है वो इस तरह के स्टेटमेंट को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि इस तरह के स्टेटमेंट जो है नहीं दिए जाने चाहिए और इसमें एक तरीके से जो डिनाइल मोड पर रहती है गवर्नमेंट, उस तरह के स्टेटमेंट नहीं बल्कि एक्सेप्ट करना चाहिए कि देश भर में कमी है। और इवन अगर आप देश में देखेंगे, गवर्नमेंट खुद ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाती है, एक तरीके से जो इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन प्लांट्स को शिफ्ट करती है मेडिकल ऑक्सीजन में। ये कुछ एग्जांपल्स है कि ऑक्सीजन की कमी थी, शॉर्टेज थी और उसी के बाद एक तरीके से डेफिनेटली वो प्रॉब्लमेटिक हुई। और दूसरा, ऑक्सीजन जो है डायरेक्ट कॉज नहीं होता कि एक तरीके से कि ऑक्सीजन की कमी की वजह से डेथ होगी, बल्कि ऑक्सीजन एक इंपॉर्टेंट है। अगर ऑक्सीजन एक तरीके से सपोर्ट नहीं होगी तो इमीडिएट बेसिस पर सिस्टम कोलैप्स करता है और सिस्टम के कोलैप्स करने के बाद बाद जो है बहुत सारे लोगों की डेथ वहाँ पर हमें देखने को मिली। और भारत के बहुत सारे शहरों में, बहुत सारे सिटीज़ के अंदर आपको देखने को मिलेगी ऑक्सीजन को लेकर लाइन लगना, लोगों की हॉस्पिटल्स में जगह ना होना, तो ये इंडिकेट करते हैं। तो बहुत ही सेंसिटिव इस तरह की इन्फॉर्मेशन को ध्यानपूर्वक जो है गवर्नमेंट को शेयर करना चाहिए। इसके अलावा एक स्टडी कंडक्ट करी गई लैंसेट के द्वारा और इस स्टडी को सपोर्ट किया बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। लैंसेट ने स्टडी कंडक्ट करी और इसमें बोला गया कि भारत के लगभग 1.2 लाख बच्चे जो हैं उन्होंने केयर गिवर्स को लॉस्ट कर दिया। केयर केयर गिवर्स का मतलब होता है या तो उनके एक पेरेंट्स की डेथ होगी या उनके दोनों पेरेंट्स की डेथ हो गई है, राइट। और इनके अलावा कोविड नाइन्टीन की अगर आप डेथ्स को लेकर एनालिसिस करेंगे तो बच्चों में खासकर इसमें मैक्सिको में 1.4 लाख, ब्राज़ील में 1.3 लाख और भारत में भी लगभग आप देखेंगे 1.2 लाख बच्चों के जो केयर गिवर्स हैं उनकी डेथ हुई है कोविड नाइन्टीन के दौरान, राइट। इस स्टडी में बताया गया कि ओवरऑल 11.34 लाख जो है वो 1 मार्च 2020 से लेकर अप्रैल 30 2021 तक रिकॉर्ड करी गई। और इस स्टडी को जो है सपोर्ट किया बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसमें आप देखेंगे researcher from the COVID nineteen response team of the US Centre of for Disease Control, Imperial College London, the University of Oxford और इसके अलावा वर्ल्ड बैंक ने भी स्टडी कंडक्ट करने में सपोर्ट किया। अगर भारत में आप देखोगे कि बच्चों की जो डेथ है कोविड नाइन्टीन के कॉन्टेक्स्ट में 0.3 पर 1000 चिल्ड्रन के आसपास देखने को मिलती है। और इसमें सॉरी बच्चों की डेथ नहीं, मतलब बच्चों के पेरेंट्स की जो एक तरीके से उनके सिंग एक पेरेंट्स या दोनों पेरेंट्स की एक्सपायर हुए हैं कोविड नाइन्टीन के दौरान, तो डेटा बहुत ज़्यादा है, 0.3 पर 1000 चिल्ड्रन। साउथ अफ्रीका में 5.1, मैक्सिको में 3.5, ब्राज़ील में 2.4, कोलंबिया में 2.3, ईरान में 1.7, यूएस के अंदर 1.5, अर्जेंटीना के अंदर 1.1 और रशिया के अंदर 1। ये डेटा दिया गया है डिकीज्ड के बारे में कि उनके या तो एक पेरेंट्स या care givers in the sense कि जिसके अंडर वो एक तरीके से रहते थे या अपना जीवन यापन करते थे, उनकी डेथ हुई है। इसके बाद यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने स्लैम किया गोवा गवर्नमेंट को और वेदांता ग्रुप को कि उन्होंने एक माइनिंग केस को लेकर जो पिटीशन थी उसको बहुत ज़्यादा डिले डिले किया। 2018 में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था और वो जजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट था। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने 88 माइनिंग जो लीज पर दी गई थी उसको कैंसिल कर दिया था और ये बोला था कि गोवा की जो फ्रेजाइल इकोलॉजी इकोलॉजी है उसको कहीं ना कहीं ये जो लीज होल्डर्स हैं ये अपने बेनिफिट के लिए जो है सेल कर देते हैं। और उसके बाद जो है अमेंडमेंट किया गया Mines and Minerals Development Regulation Act के अंदर, जिसमें मैंडेटरी कर दिया गया कि कोई लीज और कोई ऑक्शन पर देना या लीज पर देना तो उसके लिए नोटिफाई करना पड़ेगा, आपको माइन नोटिफाइड करना पड़ेगा मिनरल जैसे आयरन और में। जैसे मिनरल्स के कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे ज्योग्राफी के एनसीईआरटी में एक यूनिट है मिनरल्स को लेकर, और उसमें यहाँ पर आप देखेंगे आयरन और फील्ड्स और आयरन और माइंस और आयरन और एक्सपोर्टिंग पोर्ट्स। तो गोवा में तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला तो फील्ड्स भी आएगा, दूसरा माइंस भी है और तीसरा आयरन और एक्सपोर्टिंग रिपोर्ट। तो इस रीजन में इकोलॉजिकल फ्रेजाइल जोन की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इसको कैंसिल कर दिया था कि जो लाइसेंस दिया गया, जो लीज पर दी गई है, इसको कैंसिल किया जाए। इसी चीज़ को लेकर गोवा गवर्नमेंट और वेदांता ग्रुप ने रिव्यू पिटीशन फाइल करी और उसको डिसमिस कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। इसके अलावा इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने इश्यू किया है एक orange alert east Vidarbha region को लेकर और वार्न किया कि हैवी टू हैवी रेन जो है वो हो सकती है इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर। इसके बाद बात करेंगे एडिटोरियल पार्ट की। तीन एडिटोरियल जो हम प्रायोरिटी में रखेंगे और फोर्थ एडिटोरियल आपके लिए एज ए होमवर्क की तरह होगा। सबसे पहले बात करेंगे डीलिंग विद डिनाइल करके आर्टिकल दिया गया है। इस आर्टिकल में मतलब डिनाइल का मतलब होता है एक्सेप्ट ना करना या एक तरीके से किसी चीज़ को मना कर देना। इस तरह के कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है कि कोविड नाइन्टीन ट्रेजिडी के दौरान इस तरह की चीज़ें जो है पब्लिक कॉन्फिडेंस को हर्ट करती है और इंडिया को इस तरह की या भारत सरकार को, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे स्टेट गवर्नमेंट हो, इनको ये इस तरह की चीज़ें जो है नहीं करनी चाहिए। कोविड नाइन्टीन की डेथ को लेकर अलग-अलग कंट्रीज़ में अलग-अलग तरीके से डेटा है। भारत में भी कोविड नाइन्टीन की जो कॉजुलिटीज़ का नंबर है इसको लेकर बहुत सारे एक तरीके से स्टेटमेंट आती है। इसके अलावा हेल्थ मिनिस्ट्री ये बोलती है कि भारत में दुनिया के दूसरे देशों के कंपेयर में पेंडेमिक को बहुत अच्छे से मैनेज किया है। क्यों? अगर भारत के पर मिलियन ऑफ इसकी डेथ्स को देखेंगे पर मिलियन ऑफ पॉपुलेशन वर कंपेयर करेंगे तो आपको कम नज़र आएगी। अगर आप फैक्चुअली स्टेटमेंट को देखेंगे तो ये फैक्चुअली बिल्कुल सही है, क्योंकि भारत के साइज़, डेमोग्राफिक डिफरेंस और पर कैपिटा डिफरेंस, इसके अलावा भारत की जो क्वालिटी हेल्थ है या भारत का जो हेल्थ केयर सिस्टम है उसके हिसाब से ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। लेकिन जिस हिसाब से हमने अप्रैल और मई में सेकेंड कोविड नाइन्टीन की वेव के दौरान देखा कि एक लंबी लाइन हॉस्पिटल्स के बाहर है, लोग जो है वो बेसिक फैसिलिटीज़ के लिए जिसमें मेडिकल ऑक्सीजन है उसको लेकर जो है कहीं ना कहीं भाग दौड़ कर रहे हैं या अपने, अपने आप को, अपने रिलेटिव्स को बचाने के लिए एक तरीके से एडमिशन को लेकर भी एक तरीके से एक स्ट्रगल कर रहे हैं। इनके अलावा बहुत सारे डेटाबेस ये बोलते हैं कि भारत के अंदर जो डेथ को लेकर डेटा दिया गया है ये अंडर काउंट किया गया, यानी प्रॉपरली काउंट नहीं किया गया इसको लेकर। और कई सारे सर्वे भी आए कि भारत के अंदर एक्सेस डेथ्स की अगर आप एनालिसिस करेंगे, एक्सेस डेथ्स का मतलब है कि पॉसिबिलिटी थी कि कोविड नाइन्टीन की वजह से इतने लोगों की डेथ हो सकती थी।
इन सब के अलावा recently Bharti Pravin Pawar minister of state हैं for health and family welfare, इन्होंने राज्यसभा के अंदर एक स्टेटमेंट दी। इस स्टेटमेंट में बोला गया कि कोई कि भारत के अंदर due to lack of oxygen किसी भी व्यक्ति की डेथ नहीं हुई है, राइट, जैसे कि हमने फ्रंट पेज में डिस्कस किया था। इसी चीज़ को लेकर कांग्रेस के लीडर हैं के सी वेणुगोपाल, उन्होंने बोला है कि कांग्रेस पार्टी जो है प्रिविलेज मोशन जो है उनके अगेंस्ट लाएगी। प्रिविलेज मोशन का मतलब बेसिकली क्या होता है कि कॉन्स्टिट्यूशन सॉरी पार्लियामेंट के अंदर जो लोकसभा और राज्यसभा दोनों के रूल्स हैं कि आ, कोई विशेषाधिकार दिए जाते हैं जो एमपी होते हैं, चाहे राज्यसभा के हो चाहे लोकसभा के हो। इनमें इंडिविजुअल एक तरीके से प्रिविलेज होते हैं और दूसरा कलेक्टिव होते हैं। यहाँ पर अगर किसी को लगता है कि किसी व्यक्ति ने इनका वॉयलेशन किया है, उनके अगेंस्ट वो कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं। हाँ, जो एक तरीके से चेयर करते हैं हाउस के, जनरली यहाँ पर आप देखेंगे जो वाइस प्रेसिडेंट है in the context of Rajya Sabha और स्पीकर साहब जो है in the context of Lok Sabha, ठीक है। इसके बाद इनका एक इंक्वायरी का प्रोसेस है, इसमें पैनल बनता है, इंक्वायरी करते हैं। जनरली बहुत सारी कंप्लेन इस तरह की आती है प्रिविलेज मोशन को लेकर, लेकिन उनमें से बहुत ही कम जो है हाईलाइटेड आपको देखने को मिलेगी, राइट। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे एक इस तरह की जो स्टेटमेंट देना डेफिनेटली जिन लोगों के एक तरीके से जिन लोगों ने सफ़र किया, जिन लोगों की डेथ हुई है, जिन लोगों के क्लोजेस्ट की डेथ हुई है, उनमें एक, एक तरीके से सेंटीमेंट उनके हर्ट होते। दूसरा, कोविड नाइन्टीन के अंदर या आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन के सर्टिफिकेट के अंदर ये मेंशन हो सकता है कोविड नाइन्टीन की वजह से डेथ हुई है, लेकिन ये मेंशन नहीं होगा कि लैक ऑफ ऑक्सीजन उसके पीछे रीजन है। इनके अलावा Indian Council of Medical Research की तरफ से भी ये बोला गया था कि जब आप कोविड नाइन्टीन की डेथ की वजह से सर्टिफिकेशन दे रहे हैं तो उससे पहले टेस्टिंग होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आप दुनिया में देखेंगे कि जो ऑक्सीजन क्राइसिस को लेकर भारत इस न्यूज़ को पूरी दुनिया ने कवर किया और मॉर्टेलिटी फिगर को देखेंगे तो कंसिडर किया जाता है कि भारत के अंदर अंडर काउंट है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि भारत का हेल्थ केयर सिस्टम जो है उसको लेकर क्वेश्चन उठे और पेंडेमिक में गवर्नमेंट का खुद का स्टेप उठाना, जिसमें आप देखेंगे ऑक्सीजन एक्सप्रेस रेलवे चलाना हो या जो इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन हो उसको शिफ्ट करना हो मेडिकल ऑक्सीजन के अंदर, इस तरह की चीज़ें ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करती है कि गवर्नमेंट को डिलाइन डिनाइल मोड पर नहीं रहना चाहिए, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए जो प्रॉब्लम है और सिस्टम को, हेल्थ केयर सिस्टम को और बेटरमेंट की तरफ काम करना चाहिए। लास्ट में बोला गया कि Indian Council of Medical Research ने अभी सीरोलॉजिकल सर्वे कंडक्ट किया था, इसमें बताया गया था कि अभी भी वन थर्ड पॉपुलेशन जो इंडिया की है वो ये बोलती है कि अभी भी वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर है, फोर्टी करोड़ लोग अभी भी इन्फेक्ट हो सकते हैं। और पार्लियामेंट के अंदर इस तरह के रिकॉर्ड्स का, इस तरह के स्टेटमेंट का डेफिनेटली गवर्नमेंट की क्रेडिबिलिटी पर क्वेश्चन जो है वो मार्क करते हैं। और उस दौरान जब कई जगह पर ये कंसिडर किया जाता है कि भारत में थर्ड वेव जो कोविड नाइन्टीन की आ सकती है और वो इम्पैक्ट उसका और ज़्यादा लार्जर हो सकता है। इसके बाद सेकेंड एडिटोरियल है, ये एडिटोरियल है वाटर एज वोई करके एक आर्टिकल दिया गया है।
वोई का मतलब है प्रॉब्लम या संकट क्रिएट करना, कैसे पानी की वजह से लोगों की ज़िंदगी में प्रॉब्लम भी हो जाती है उसके बारे में डिस्कस किया गया। और यहाँ पर एक केस स्टडी के थ्रू या एक एग्जांपल दिया गया मुंबई का। Mumbai can not manage its flooding without a new deal for drainage and housing, यानी मुंबई फ्लड को मैनेज नहीं कर सकती जब तक कोई न्यू डील ना हो जाए ड्रेनेज, ड्रेनेज एंड हाउसिंग को लेकर। UPSC मेंस में अर्बन, अर्बन फ्लडिंग को लेकर या अर्बनाइजेशन का एक टॉपिक है, जनरल स्टडी पेपर वन के अंदर मेंस में पूछा जाता है, तो इसको लेकर सवाल पूछे जा, जाएंगे और हो सकता है कि आने वाले पहले ही पूछे गए, आने वाले टाइम में भी पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि जैसे जैसे मानसून रिवाइव कर रहे हैं, मुंबई के अंदर कुछ ही घंटों के अंदर या कुछ ही दिनों के अंदर बारिश ने एक तरीके से सिस्टम को, लाइफ को पैरालिसिस कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया ड्रिंकिंग वाटर सप्लाईज को, और कहीं ना कहीं एक्सपोज कर दिया कि स्टेट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो एक तरीके से बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। इनके अलावा जो वॉल्यूम और ड्यूरेशन है मानसून का, उसको अनप्रिडिक्टेबल माना जाता है, क्योंकि और कई लोग ये मानते हैं कि इस पर जो है क्लाइमेट चेंज का भी इम्पेक्ट हो रहा है, इस थ्योरी को स्ट्रेंथन कर रहे हैं। इसके अलावा मुंबई में अलग अलग जगह पर बारिश की वजह से बहुत सारे आपने देखा फ्लड जैसी सिचुएशन देखने को मिली, बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, क्योंकि बहुत सारे जो घर हैं वो एक तरीके से लैंडस्लाइड की वजह से क्रश हो गए, खासकर स्लम एरियाज़ के अंदर। इनके अलावा आप देखेंगे कि भारत में कोविड नाइन्टीन के बाद जो इकोनॉमिक मिजरी आपको देखने को मिली, खासकर सब अर्बन एरियाज़ के अंदर या मुंबई जैसे बड़े शहर के अंदर, तो फाइनेंशियली जिसको माना जाता है प्री एमिनेंट सिटी है, वहाँ पर भी आपको बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलती है और, और ज़्यादा इंटेंस कर देती है इस तरह की फ्लड जो है। इसके अलावा इस सिटी के अंदर अगर आप खासकर मिडिल क्लास या दूसरे जो लोगों को देखेंगे, क्योंकि इतनी कॉस्टली हो रही है कि अफोर्डेबल से बाहर हो रही है, तो वो क्या कर रहे हैं कि दूसरी सिटीज़ की तरफ जा रहे हैं। भारत के अंदर फ्लड जो है ये पहली बार नहीं है, भारत के अंदर फ्लड जो है हर साल लगभग आती है, लेकिन कुछ जगह पर फ्लड बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट करती है, जैसे मुंबई और चेन्नई में 2005 और 2015 में फ्लड आई। इसके बाद ये एक तरीके से प्लानिंग करेगी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है एक प्लानिंग करे प्रॉपरली, और इसको लेकर एक मैनुअल जो है ministry of housing and urban affair की तरफ से डेडिकेटेड किया गया ड्रेनेज को लेकर। हालांकि स्टेट ने इसको लेकर बहुत ज़्यादा कदम उठा दिए हो कि बहुत ज़्यादा चीज़ें कर दी हो और पावर और रिस्पॉन्सिबिलिटी के थ्रू सिटी के लाइफ को जो चेंज करके रख दिया हो, इस तरह की चीज़ें नज़र नहीं आती, क्योंकि महाराष्ट्र में ऐसा, मुंबई में पहली बार फ्लड नहीं है, मुंबई में इससे पहले भी फ्लड आ चुकी है, लेकिन उन सब के बावजूद भी मुंबई के अंदर इस तरह के बड़े शहरों में, मुंबई हो, चेन्नई हो, इवन दिल्ली हो, यहाँ पर फ्लड के मैनेजमेंट को लेकर अभी भी उस तरह की पॉलिसी जो है नहीं है। देखिए फ्लड को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें, जैसे सिटी के अंदर जो रिवर्स है, लेक्स है, उसमें बहुत ज़्यादा आप देखेंगे वेस्ट भर गया या उसमें गाद भर गई है। इसके अलावा जो रिस्की एरियाज़ है, जिनमें जैसे कई घर हमने देखेंगे लोकेशन में, खासकर स्लम एरियाज जो होती है वो नहर के किनारे हो जाती है, लेक्स के किनारे हो जाती है, तो एकदम से जब पानी वहाँ पर स्टोर होता है तो सबसे पहले उन घरों के एक तरीके से कोलैप्स करने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट को काम करना पड़ेगा। और मुंबई में मीठी रिवर एक जो है वो इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। अगर इसको प्रॉपर क्लीनिंग की जाए, प्रॉपरली इस पर काम किया जाए, इसको एक तरीके से साफ़ रखा जाए और ड्रेनेज को जो है इमीडिएट बेसिस पर आ, या जो एडिशनल वाटर होता है यहाँ पर सप्लाई किया जा सकता है, इसके थ्रू बाहर निकाला जा सकता है। इस तरह की आप देखेंगे अगर ये चीज़ें नहीं की जाती, इस कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, अनप्लान्ड ग्रोथ होगी। अनप्लान्ड ग्रोथ होने का मतलब क्या होता है कि अगर अनप्लान्ड ग्रोथ होगी तो आने वाले टाइम में इस तरह की डिज़ास्टर आपको देखने को मिलेगी और ये शहर को और ज़्यादा पुअर या और ज़्यादा ख़राब सिचुएशन के अंदर जो है लेकर जाएगा। ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी इस एडिटोरियल से। अब बात करेंगे इस newspaper का आज के the Hindu का most and most important editorial कि भारत को डायरेक्टली एंगेज करना चाहिए तालिबान के साथ। ये आर्टिकल लिखा है हैप्पी हैप्पी मैन जैकब ने और इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिए। हैप्पी मोन जैकब ने ये जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाते हैं। बहुत अच्छा आर्टिकल है, बहुत सारे एंगल्स में बताया गया कि भारत को क्यों चाहिए कि वो तालिबान 2.0 के साथ या तालिबान तालिबान सेकंड के साथ एंगेजमेंट करे। तालिबान 2 क्यों लिखा है, क्योंकि 1996 से 2001 के दौरान जो है पाँच साल लगभग ये पावर के अंदर रहे थे अफगानिस्तान में, फिर से पावर में हासिल पावर को हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। इनके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पर एक तरीके से एलिगेशन मान लीजिए कि भारत सरकार पर ये एक आरोप मान लो या भारत सरकार पर ये क्वेश्चन उठते हैं कि क्या भारत सरकार जो है बैक डोर से या बैक चैनल से तालिबान से बात कर रही है। तो इसमें इन्होंने बताया कि तालिबान के साथ हमें ओपन में बात करनी चाहिए और ये स्ट्रेटजिक नेसेसिटी है, ये बहुत ज़रूरी है रणनीतिक रूप से भी। क्यों? जैसे जैसे यूनाइटेड स्टेट्स की ट्रूप अफगानिस्तान प्रोसेस से बाहर निकलती है, अफ़गानिस्तान में यूएस ट्रूप 2001 में जब इनके वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अटैक हुआ था, उसके बाद 2001 में इन्वेजन को लेकर आए थे। हालांकि इन्होंने प्लानिंग करी थी कुछ सालों में सॉल्यूशन निकलेगा, लेकिन अभी तक कोई सॉल्यूशन नहीं निकला। इसका बहुत ज़्यादा इनको कॉस्ट पड़ी, एक तरीके सोल्जर्स की डेथ हुई। उन सब के बाद इन्होंने डिसीजन लिया कि 11 सितंबर से पहले पहले विड्रॉ करेंगे। जैसे जैसे इन्होंने विड्रॉ किया वैसे वैसे तालिबान की प्रेजेंस भी अफ़गानिस्तान के अंदर राइज हुई। इन सब के अलावा यहाँ पर आप देखेंगे अफ़गानिस्तान में एक सिविल वार जैसी सिचुएशन, या बोलेंगे कि इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर तालिबान की प्रेजेंस तेज़ी से बढ़ी है। इनके अलावा रीजन में भारत ने कंधार में अपना जो एक, एक तरीके से काउंसलेट था उसको बंद करना पड़ा, या उससे हमारे स्टाफ को जिसमें डिप्लोमेट्स है, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के स्टाफ है, इनको एविक्यूट करना पड़ा। इससे पहले भारत सरकार ने डिसीज़न लिया था कि जलालाबाद और हेरात के अंदर जो काउंसलेट थे उनको भी सस्पेंड करना पड़ा, उसमें काम को बंद करना पड़ा। इस टाइम भारत के केवल दो ऑफिसेज है, एक एम्बेसी है काबुल के अंदर और दूसरा काउंसलेट है मज़ार शरीफ अफ़गानिस्तान के अंदर। इनके अलावा यहाँ पर तालिबान के बारे में बताया गया कि तालिबान के साथ क्यों एंगेज करना चाहिए, कई सारे पॉइंट्स के थ्रू उन्होंने समझाया। जैसे these development indicate two things, ये सारी चीज़ें दो चीज़ें बताती है कि अफ़गानिस्तान से पार्शली विड्रॉ करना ये कंसिडरेशन करता है कि गवर्नमेंट और जो काबुल पर बहुत ज़्यादा डिपेंड नहीं कर सकती। काबुल इन द सेंस कि एक तरीके से सीधा सीधा केवल वहाँ पर अफ़गानिस्तान गवर्नमेंट से बात करो, तालिबान से कोई बात ना करें। इसके अलावा न्यू दिल्ली को पता है कि तालिबान से क्या थ्रेट हो सकता है, खासकर अफ़गानिस्तान के अंदर भारत की जो एसेट और प्रेजेंस है, यानी भारत ने अफ़गानिस्तान के अंदर ह्यूज इन्वेस्टमेंट किया है। उस कॉन्टेक्स्ट में अगर तालिबान एक तरीके से पावर के अंदर आता है और सरकार एंगेजमेंट नहीं करती है भारत सरकार, तो इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। दूसरा, वहाँ पर सिविलियन एसेट, सिविलियन एसेट का मतलब होता है जैसे डैम्स बनाना या स्कूल्स बनाना, इस तरह के जो सॉफ्ट डिप्लोमेसी बोलते हैं, इस पर अटैक होगा। और इनके अलावा फंडामेंटली जो है भारत सरकार को रिक्वायरमेंट है कि अफ़गानिस्तान को लेकर अपनी पॉलिसी को रीसेट करे, इसलिए भारत के अपने नेशनल इंटरेस्ट के हिसाब से भी ओपन में बातचीत होनी चाहिए तालिबान के साथ अभी भी, जब इससे पहले कि ये बहुत ज़्यादा लेट हो जाए। कि कुछ लोग बोलते हैं कि बैक डोर से बातचीत हो रही है, उस कॉन्टेक्स्ट में नहीं, बैक डोर से नहीं बल्कि फ्रंट डोर से आपको बातचीत करनी चाहिए। क्यों? पहला, अफ़गानिस्तान के अंदर लगभग वन थर्ड डिस्ट्रिक्ट जो है वो डायरेक्टली कंट्रोल में हो चुकी है तालिबान के। तालिबान इवन क्लेम करता है कि 85% जो ओवरऑल टेरिटरी है वो एक तरीके से उन्होंने क्लेम किए। इवन बहुत सारे चेक पोस्ट को, जिसमें यहाँ पर पाकिस्तान हो, उज़्बेकिस्तान, उज़्बेकिस्तान हो या तुर्कमेनिस्तान हो या ईरान चेक पोस्ट है, उनको उन्होंने कैप्चर कर लिया है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कि तालिबान के कॉन्टेक्स्ट में 2018 में एक मॉस्को में कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की करी गई थी, जिसमें अफ़गान हाई पीस काउंसिल के मेंबर थे, जिसमें भारत की तरफ से दो नॉन ऑफिशियल डेलीगेशन भेजे गए थे। इसके बाद एस जयशंकर साहब ने इंडियन एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर, उन्होंने इंटर अफगान नेगोशिएशन के अंदर दोहा के अंदर बातचीत करी और ये कहीं ना कहीं स्टेटमेंट भी आई indirectly minister of external affair की तरफ से कि तालिबान के साथ हम एंगेज कर रहे, इनडायरेक्टली स्टेटमेंट दी गई, we are in touch with various stakeholder in pursuance of our long term commitment towards development and reconstruction in Afghanistan. यानी जो डिप्लोमेसी में स्टेटमेंट दी जाती है वो आपको थोड़ा सा उसको समझने के लिए आपको एक तरीके से आपको समझना पड़ेगा स्टेंस क्या है और वेरियस स्टेक होल्डर में कौन होगा। सरकार हो सकती है, सरकार के साथ वेरियस पार्टीज़ भी इसमें हो सकती है। भारत एक तरीके से आधे दिल से अपने आप को फील करता है कि एम्ब्रेस फील करता है, हेजिटेश हेजिटेंस लगता है कि क्या हमें तालिबान के साथ बात करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए। इन सब के अलावा जिस हिसाब से अफ़गानिस्तान की जियोपॉलिटिक्स है, भू राजनीति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये प्लेस है और भारत चाहता है कि सेंट्रल एशिया में एक्सेस करें, या इसके अलावा अगर भारत एंगेजमेंट नहीं करेगा तो उसके क्या नुकसान, उन सारी चीज़ों को इन्होंने डिस्कशन किया। तो भारत को तालिबान से क्यों अप्रोच करनी चाहिए, इसको लेकर इन्होंने फाइव पॉसिबल रीज़न बताए, पाँच रीज़न बताए जिसकी वजह से तालिबान के साथ भारत सरकार को एंगेजमेंट करना चाहिए। पहला, अगर हम तालिबान के साथ डायरेक्टली एंगेज करते हैं तो अफ़गानिस्तान के प्रेसिडेंट जो है अशरफ गनी, उसके उनके ट्रस्टेड पार्टनर की तरह हम होंगे और आने वाले टाइम में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन या चाइना के साथ नेशनल सिक्योरिटी और पर्सनल पॉलिटिकल सर्वाइवल को लेकर भी डिस्कशन कर सकते हैं। सेकंड, इन्होंने बताया कि अभी जो डायलेमा है कि अगर मान लेते तालिबान के साथ सरकार को बात करनी तो तालिबान में किससे बात करेंगे, तो इसमें मोस्ट प्रोबेबल है कि जो दोहा बेस्ड तालिबान नेगोशिएशन है या लीडर्स हैं जिसमें अब्दुल सालेम सलाम जाइफ करके इनके साथ बातचीत किया जाए। और इसके बाद इन्होंने बताया कि तालिबान जो है वो अब नए अवतार के अंदर देखने को मिलेगा, तो इसमें इनका स्टैंड क्या होने वाला है, इनके इंटेंशन क्या होने वाले हैं, उसको लेकर बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। इस कॉन्टेक्स्ट में ज़रूरी है कि इंगेजमेंट सरकार करे। और यहाँ पर बताया गया कि अगर भारत सरकार तालिबान के साथ इंगेजमेंट नहीं करती है तो पॉसिबिलिटी है कि पाकिस्तान को अनरीजनेबल अनरीजनेबल इससे बेनिफिट हो, और पाकिस्तान और तालिबान अगर मिलकर जाएंगे तो डेफिनेटली भारत के अगेंस्ट काम, अगर दोनों एक साथ मिलते हैं तो भारत भारत के अगेंस्ट और ख़ासकर जम्मू एंड कश्मीर यूटी में भारत के अगेंस्ट जो है काम कर सकते हैं इन दोनों के डीपर रिलेशन से। इनके अलावा अगर भारत के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे इंटरनेशनल कम्युनिटी में 1996 में जब तालिबान पावर के अंदर पूरी दुनिया के बहुत सारे लोग, भले उन्होंने रिकग्नाइज़ किया हो ना किया हो, वहाँ पर बिजनेस को बिजनेस किया, नेगोशिएशन किया और एक तरीके से भले ही एक तरीके से बिना किसी रिकग्निशन के भी तालिबान के साथ इन्होंने एंगेजमेंट किया। अब बात की जा रही है कि पाकिस्तान के साथ फैक्टर क्या है, प्रॉब्लम क्या है। पहली बात, तालिबान एक रीजनल और ग्लोबल पार्टनर की रिक्वायरमेंट उसको चाहिए कि अभी रीजनल पार्टनर और ग्लोबल पार्टनर जो उनकी रिकग्नाइज़ करे या उनको पहचान दे, और ख़ासकर नेबरहुड के अंदर, तो इसमें भारत हो सकता है, पाकिस्तान हो सकता है। पाकिस्तान के साथ एक तरीके से क्या उनके रिलेशन होंगे, माना जाता है कि तालिबान का जो राइज हुआ या तालिबान स्टार्ट होता है उसमें पाकिस्तान का भी एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है, और उस कॉन्टेक्स्ट में इस भारत के लिए कि इस तरह के भारत जो है इसमें नेगोशिएशन करे, भारत के रिलेशन अगर होते हैं इस कॉन्टेक्स्ट में और तालिबान और पाकिस्तान के स्ट्रॉन्गर रिलेशन होंगे तो वो इम्पैक्ट ना करे और लेस प्रोएक्टिव हो इंडियन एंगेजमेंट के साथ, राइट, सॉरी लेस प्रोएक्टिव अगर भारत और तालिबान के रिलेशन नहीं होंगे अच्छे तो इसका, या तालिबान के साथ हम बातचीत ही नहीं करेंगे, एंगेजमेंट ही नहीं करेंगे, तो पाकिस्तान तालिबान के रिलेशन अच्छे होंगे और उसका इम्पैक्ट जो है भारत के लिए डेफिनेटली एक बैड एक तरीके से इम्पैक्ट हो सकता है। इसके बाद इन्होंने बताया कि हमें बहुत सारी चीज़ों को एक तरीके से वाइजली सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे पाकिस्तान, कई बार ये लगता है कि पाकिस्तान जो है वो तालिबान के साथ लिंक करके तालिबान उनको सपोर्ट करेगा, लेकिन पाकिस्तान और तालिबान के क्या रिलेशन होंगे इनकी भी सर्टेनिटी नहीं है। क्यों?
रिसेंट में चमन बोल्दाक वाला जो रीजन है, उस स्पिन बोल्दाक वाला रीजन जो है, खासकर चमन रीजन में, जो बिल्कुल क्वेटा शहर के आपको अफगानिस्तान वाले एक चेक पोस्ट में देखने को मिलेगा, टेररिस्ट अटैक होता है। इवन यहाँ पर भी न्यूज़ आए कि वहाँ की चाइना पाकिस्तान की फोर्सेज पर अटैक हुआ, चाइना के इंजीनियर्स पर अटैक हुआ। इस कॉन्टेक्स्ट में तालिबान किसके साथ है किसके साथ नहीं है ये अभी सर्टेन नहीं है, और पावर कितने बड़े लेवल पर कैप्चर करता है उन सब चीज़ों के ऊपर डिपेंड करेगा। इनके अलावा तालिबान से एंगेजमेंट इसलिए भी करना ज़रूरी कि भारत ने लगभग तीन बिलियन डॉलर का जो खर्च अफगानिस्तान के अंदर किया, और सरकार विड्रॉ अगर कर लेगी तो एक तरीके से स्ट्रेटजिक लॉस हमें हो जाएगा इस पर्टिकुलर रीजन में। और फोर जो है, भारत अगर इस में बाहर निकलता, तालिबान से कोई एंगेजमेंट नहीं करता, तो दूसरे जो रीजनल प्लेयर जिसमें रूस है, ईरान है, पाकिस्तान है, चाइना, ये सेव करेंगे इस political geo political destination of Afghanistan को। और फाइनली मेंशन किया गया कि ज़रूरी नहीं कि भारत चाहे एक तरीके से यहाँ पर तालिबान को रिकग्नाइज़ करे, उसको एक आइडेंटिटी दे कि एक तालिबान एक इम्पोर्टेंट प्लेस है, लेकिन यहाँ पर इनके साथ एंगेजमेंट करने से बहुत सारे इश्यूज़ को सॉल्व किया जा सकता है। जैसे अभी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हुई, जैसे पाकिस्तान से बैक चैनल बातचीत को लेकर न्यूज़ में आई, सीज़ फायर एग्रीमेंट होना हो या कश्मीर लीडरशिप के साथ डायलॉग करना हो और तालिबान के साथ भी इनडायरेक्टली मीटिंग को लेकर हो, ये सारे इंडिकेट करते हैं कि एक स्ट्रेटेजिक रणनीति की ज़रूरत है तालिबान के कॉन्टेक्स्ट में। और इन कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये बताया गया कि जिस हिसाब से इससे पहले जब पावर कैप्चर हुई थी 1999 के अंदर भारत के एक प्लेन को जो हाईजैक कर लिया गया था, अगर डिप्लोमेसी नहीं होगी, रिलेशन नहीं होगा, तालिबान पावर में आता है, उस कॉन्टेक्स्ट में भारत और अफगानिस्तान के रिलेशन कितने इफेक्ट होंगे, कितने इफेक्टिव काम कर पाएंगे, इसको लेकर क्वेश्चन मार्क है। तो इन्होंने कुछ पॉइंट्स बताए कि भारत को तालिबान के साथ क्यों एंगेजमेंट करना चाहिए। अब दूसरा हो सकता है कि एडिटोरियल आए कि भारत को तालिबान के साथ क्यों एंगेजमेंट नहीं करना चाहिए। इन सब चीज़ों को लेकर आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग जो है वो होनी चाहिए। इसके बाद बात करेंगे यहाँ पर पेज नंबर एट पर, और पेज नंबर एट पर एक इन्फॉर्मेशन है जो कि इम्पोर्टेंट है। इसमें मेंशन किया गया कि light weight anti tank missile जो है टेस्ट करेगी डीआरडीओ के द्वारा। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, एक तरीके से ये इसके बारे में मेंशन किया गया। A new generation of Akash surface to air missile. Surface to air missile का मतलब होता है कि जैसे ग्राउंड से एयर तक जो मिसाइल जो अटैक कर सकती है, जैसे यहाँ पर आप देखो टेस्टिंग में ये ऐसे अटैक कर सकती है। आपको कई सारे मिसाइल खासकर अग्नि है, पृथ्वी है, आकाश है, नाग, इस तरह की मिसाइल के बारे में ज़रूर पता होगा। तो आकाश जो है सरफेस टू एयर मिसाइल है। UPSC स्टेटमेंट में दे सकती है कि आकाश जो है सरफेस टू एयर मिसाइल है, या एयर टू एयर मिसाइल है, या एयर टू सरफेस मिसाइल है। इस तरह की मिसाइल के टाइप कैसे फंक्शन करती है उसके बारे में। और डीआरडीओ ने टेस्ट करी है उड़ीसा के कोस्ट से, और ये एयर DEFENCE कैपेबिलिटीज़ को बूस्टअप करेगी। इसके अलावा सेपरेटली डीआरडीओ ने सक्सेसफुली टेस्टिंग करी indigenously develop low weight man portable anti tank guided missile को, जो कि आर्मी के प्रोडक्शन को एक तरीके से बूस्टअप करेगी, या हमारी DEFENCE फोर्सेज को बूस्टअप करेगी। इसके बाद हमारी DEFENCE मिनिस्ट्री की तरफ से स्टेटमेंट दी गई और इसमें बोला गया कि once developed the Akash NG weapon system will prove to be a force multiplier for the air defence capabilities of the IAF। यानी जो आकाश एनजी है ये इंडियन एयरफोर्स के लिए बूस्टअप का काम करेगी और दूसरा जो वर्जन है मैन पोर्टेबल मिसाइल, ये एक तरीके से भारत की आर्मी के लिए काम करेगी, भारत की आर्मी को बूस्टअप करेगी, भारत की आर्मी की कैपेसिटीज़ को बूस्टअप करेगी। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि जो न्यू वेरिएंट्स आकाश मिसाइल का, जिसमें आकाश एनजी बोला गया है, ये बेटर रेंज में कंपेयर कर सकता है और इसका जो ओल्डेस्ट वर्जन है, ओरिजिनल वर्जन है, जिसकी रेंज है 25 किलोमीटर के आसपास, उससे बेटर परफॉर्म कर सकती है। इनके अलावा डीआरडीओ के अलावा जो प्रोडक्शन एजेंसी इसके अंदर है, जिसमें Bharat electronic limited, Bharat dyna-, dynamics limited, इनको भी कहीं ना कहीं कॉन्ग्रेचुलेट किया गया कि सक्सेसफुली भारत ने टेस्टिंग करी है इसकी और भारत में DEFENCE फोर्सेज को बूस्टअप करने, इंडिजीनियसली वेपन जो प्रोवाइड करना, दूसरा अपने ही वेरिएंट्स को जो है वो और ज़्यादा अच्छे से उसकी कैपेसिटीज़ को बिल्टअप करना, इसको लेकर यहाँ पर डीआरडीओ और जितनी भी ये एजेंसीज हैं वो फंक्शन कर रही है। इसके बाद पेज नंबर 13 पे वर्ल्ड अफेयर के बारे में कई सारी इन्फॉर्मेशन, जैसे यूनाइटेड किंगडम चाहता है कि एक न्यू ट्रेड डील होनी चाहिए नॉर्थ आयरलैंड से। नॉर्थ आयरलैंड और यूके में बहुत सारे इश्यूज़ को लेकर डिबेट है, जिसमें ब्रेक्सिट को लेकर भी, जहां इंग्लैंड जो है अलग या यूके अलग हुआ था किससे, यूरोपियन यूनियन से। इसके अलावा ट्रेड को लेकर हो या आइडियोलॉजिकल लेकर हो या नॉर्थ आयरलैंड के अंदर आप देखेंगे कि वहाँ पर दो पार्ट्स हैं, एक जो है यूके को सपोर्ट करते, दूसरा पार्ट चाहता है कि यूके से हमें अलग हो जाना चाहिए। इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया गया, नो हार्ड बॉर्डर। तो अगर कोई ट्रेड है वो नॉर्थ आयरलैंड के अंदर जाएगा इंग्लैंड से, मेनलैंड से, उस कॉन्टेक्स्ट में आ, कुछ टैरिफ से इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए और प्रॉपर जो है वो फ्री ट्रेड इस तरह की चीज़ों को फॉलो किया जाना चाहिए। इन सब चीज़ों को लेकर इस साल के स्टार्टिंग में भी वहाँ पर इश्यूज़ हुए थे और नॉर्थर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल जिसको बोला जाता है कि इस साल के स्टार्टिंग में एंड किया गया, तो लंदन चाहता है इसको ख़त्म किया जाए। और इसमें बेसिकली ये था नॉर्थर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल के अंदर कोई आइटम अगर इंग्लैंड से इस रीजन के अंदर आएगा तो उसकी चेकिंग जो है वो चेक पोस्ट के थ्रू होगी। इंग्लैंड चाहता है कि ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अगर आप इस आयरलैंड, नॉर्थर्न आयरलैंड के बारे में बात करेंगे तो 1998 तक ये बहुत सारा एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता था और यहाँ पर बहुत सारे लोग जो चाहते हैं कि एक मेनलैंड से अलग हो जाए, दूसरे लोग चाहते हैं कि यूके के साथ रहे, तो बहुत ही कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्फ्लिक्टेड सा ये एरिया है। और इसी चीज़ को लेकर जब ब्रेग्जिट हुआ तब भी यहाँ पर डिवाइड, डिवाइड देखने को मिला। इसी कॉन्टेक्स्ट में यूरोपियन यूनियन से ये चाहते थे कि यहाँ पर प्रॉपर डील हो जाए ताकि इस कंट्री में, इस रीजन के अंदर यूके प्रॉपर वे में काम कर पाए। यूके के अंदर आप देखेंगे कि यूनाइटेड किंगडम है, वेल्स है, स्कॉटलैंड है और नॉर्दर्न आयरलैंड भी इसमें इंक्लूड किया जाता है।
इसके बाद यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट ये आर्टिकल बोल सकते हैं, इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ बोल सकते हैं। इन्होंने चाइना ने यूनाइटेड स्टेट को बताया कि क्लाइमेट कोऑपरेशन अगर हमें करना है यूएसए के साथ तो ये डिपेंड करेगा ओवरऑल टाइज के ऊपर, यानी जित जैसे चाइना और यूएस के जो ओवरऑल रिलेशन होगी उन्हीं के ऊपर डिपेंड करेगा कि क्लाइमेट कोऑपरेशन कितना कितना इंपॉर्टेंट होगा चाइना और यूएस का, या चाइना और यूएस कैसे एक दूसरे को क्लाइमेट के कॉन्टेक्स्ट में कोऑपरेट करेंगे। ये सारी चीज़ें किसके ऊपर हो गया, किस इशू को लेकर है। रिसेंटली जॉन कैरी जो कि क्लाइमेट एनवॉय है या जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के एक इम्पोर्टेंट पार्ट रहे हैं और पार्ट है, वो गए चाइना के अंदर। जब चाइना और यूएस के बीच में बातचीत हुई तो इन्होंने स्टेटमेंट ऑफिशियली किया दी, as the largest developing country and the largest developed country in the world, China and USA share common interest in addressing climate change. इसके बाद यहाँ पर ये मेंशन किया गया, we should step up communication and coordination and play an exemplary role in the international community. That's, इसके अलावा यहाँ पर बोला गया कि यहाँ पर ये डिपेंड करेगा कि दूस-, अगर यूएसए जो है वो एक, एक साइड उनके इंटरनल मैटर पर इंटरफेयर करेगा और दूसरी साइड ये चाहेगा कि एक दोनों एक साथ मिलकर बायलैटरल और ग्लोबल अफेयर में काम करें, तो ये थोड़ा पॉसिबल सा नहीं लगता। जॉन कैरी जो कि यूनाइटेड स्टेट के स्पेशल प्रेसिडेंशियल एनवाई है, एनवॉय है फॉर क्लाइमेट, वो ये बोल रहे हैं कि जो चाइना का प्लान है 2030 तक 1.5 डिग्री तक आ, एक तरीके से सेल्स ग्लोबल वार्मिंग टारगेट को अचीव करना, वो सफिशिएंट नहीं लगता। अगर चाइना इसको अचीव कर लेता तो दुनिया में 2040 तक जो है, 2040 या 2035 तक हम लोग नेट जीरो कार्बन एमिशन कर सकते हैं, लेकिन ये प्लान जो है सफिशिएंट नहीं लगता। यू कई सारी कंट्री ने प्लानिंग करी है, जैसे चाइना ने अपना प्लान किया 2030 तक अपने कार्बन डाइऑक्साइड के पीक पर होगा और 2060 तक जो है कार्बन न्यूट्रलिटी हासिल कर लेगा। इनके अलावा यूएस डिप्लोमेट भी विजिट कर रहे हैं। यहाँ पर चाइना और यूएस के, और इससे पहले जब देखेंगे जो बाइडेन और चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं उनके बीच में बातचीत हुई थी, तब उन्होंने बोला था कि क्लाइमेट एक ऐसा टॉपिक हो सकता है। इवन रशिया के प्रेसिडेंट से बात हुई कि जब क्लाइमेट एक ऐसा टॉपिक है जिस पर ये कंट्री एग्री करते हैं बिना किसी एक तरीके से डिफरेंसेस के, राइट। इसके बाद एक इम्पॉर्टेंट डिसीजन लिया गया, यूनेस्को ने स्ट्रिप कर दिया है, या यूनेस्को ने एक तरीके से लिवरपूल को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट से हटा दिया है। क्यों हटा दिया गया? यहाँ पर इन्होंने पाया कि बहुत सारी बिल्डिंग जिसमें फुटबॉल स्टेडियम या अंडरमाइंड इस तरह के जो अट्रैक्शन था इस पर्टिकुलर एरिया का, वो इसकी वजह से खो दिया, यानी बहुत सारी बिल्डिंग बना दिया गया, इवन स्टेडियम तक इस एरिया के अंदर बना दिया गया। लिवरपूल से पहले अगर आप देखेंगे, लिवरपूल ने as a cultural landmark join किया था Great Wall of China and the Taj Mahal. इसके अलावा चाइना क्योंकि एक इम्पोर्टेंट मेंबर है वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का, इससे पहले हमने देखा था चाइना की ये इसी कमेटी की तरफ से एक डिसीजन लिया गया था कि ग्रेट बैरियर रीफ जो है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, उसको इंडेंजर कैटेगरी के अंदर रखा जाए, और इस चीज़ को लेकर भी डिबेट हो रहा है। और उसकी अभी इस, इस वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की एक सिटी है चाइना के अंदर, वहाँ पर मीटिंग भी होने वाली है। यूनेस्को से पहले अगर आप देखेंगे तो इससे पहले 2007 के अंदर ओमान की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उसको हटाया गया था। इसके अलावा 2009 के अंदर जर्मनी की एक वैली है एल्बे वैली, इसको भी हटा दिया गया था अलग अलग रीजन की वजह से। जर्मनी की जो साइट हटाई गई थी वो थी नौ यहाँ पर मोटरवे ब्रिज डेवलप करने को लेकर, और 2007 में जो ओमान की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हटाई गई थी वो हटाई गई थी पोचिंग और हैबिटेट लॉस की वजह से, ठीक है। तो आज के the Hindu में इतना ही, और क्योंकि बिजनेस सेक्शन में इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है, केवल डेटा दिया गया, प्रॉफिट बताया गया किसने कितना अर्न किया। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो पेज नंबर सेवन पे एडिटोरियल में एक नीचे ओपेक वाला एडिटोरियल है, उसको आप एज ए होमवर्क पढ़ लेना। Thank you all, जय हिंद।